हाँ दोस्तों, Property Gurukul चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach और रियल एस्टेट बुक्स का ऑथर। आज का जो टॉपिक है फाइनेंशियल अवेयरनेस को लेके है। अमीर, मैंने तीन कैटेगरी में लोग बांटे हैं, अमीर, middle class और poor. ये जो अमीर कैटेगरी है, अमीर कैसे बने? जो आदमी अमीर है वो जो जहाँ पर वो पहुँच गया वो उस लेवल पर कैसे रहा, इसके ऊपर बात करनी है। जैसे सक्सेस पानी बड़ी बात नहीं है, लेकिन सक्सेस के ऊपर बने रहना बहुत बड़ी बात है। लता जी को नम्र श्रद्धांजलि। तो वो जहाँ पर 1948 में जब उन्होंने करियर शुरू किया, तब से लेके वो आज तक टिल डेथ वो एक ही मुकाम पर बने रहे। ये उनकी ग्रेटनेस है। जो आदमी अमीर है या जो आदमी कामयाब है, उनके कामयाब होने का क्या रहस्य है, उसके ऊपर मैं आज आपके साथ बात करना चाहता हूँ। अमीर अमीर क्यों हैं? क्योंकि अमीर आदमी को अपने कंसेप्ट क्लियर हैं, उनको पता है कि मैंने क्या करना है और मैं कैसे कर सकता हूँ, मेरा कॉन्फिडेंस क्या है। अमीर आदमी जो है वो सीखने से गुरेज नहीं करता। जेफ ब्रोज की बात ले लो, कंप्यूटर वाले भाई साहब की बात ले लो, और कितने जो भी अमीर आदमी हैं वो आदमी आज भी किताबें पढ़ते हैं। जबकि middle class आदमी के साथ आप बात करते हो या poor के साथ बात करते हो, वो कहते हैं हमें सब पता है। जो आदमी वर्ल्ड के सबसे अमीर आदमियों में जिनकी गिनती आ रही है, वो कहते हैं अभी भी हम दस पेज रोज़ पढ़ के सोते हैं किताब की, हम अच्छी वीडियो देख के सोते हैं, हमें मोटिवेशन चाहिए। लेकिन जो आदमी आम आदमी है वो कहता है मेरे को सब पता है। तो अमीर आदमी का कंसेप्ट क्लियर है और जो middle class है उनका कंसेप्ट क्लियर ही नहीं है। मैंने अपने बैंक के दौरान देखा है, मैंने <clears throat> लोगों से बात करते थे, लोग कहते थे भाई यार तुम अच्छा कोई काम साइड साइड बिजनेस कर लो। और नहीं नहीं क्या करना है, साइड बिजनेस में क्या रखा है, और इतना यार पैसा बहुत है हमारे पास, जितना है हम गुजारा करते हैं, हम हमारा बिल्कुल ठीक चल रहा है, हमें पैसे की ज़रूरत नहीं है। एक भाई साहब की प्रमोशन हुई बैंक में और वो नूरपुर बेदी में चले गए, यहाँ से सत्तर किलोमीटर दूर है, और वहाँ से आने जाने में बस से आना पड़ता था उनको मोहाली में।
दो दो तीन तीन घंटे वो इंतज़ार करते थे किस बस का जिसमें दो रुपये सिर्फ किराए का कम लगता था। सुबह भी घंटा पहले जाना और शाम को दो घंटे बाद बस आती थी तो उसमें दो रुपये सिर्फ लगते थे। ये आज से सात आठ साल पुरानी बात है। तो सिर्फ दो दो रुपये कम, दो रुपये बचाने के चक्कर में दो घंटे खराब करते थे। यदि हम कहें मनी, मतलब टाइम इज़ मनी, तो वो तो टाइम के दो रुपये के लिए दो घंटे ख़राब कर दिए, उसके लिए कहाँ time is money. Time is money किन के लिए? इनके लिए। ये कभी भी टाइम को ख़राब नहीं करेंगे। जब भी इनको ज़रूरत पड़ेगी तो ये पैसा खर्च देंगे, लेकिन टाइम बचाएंगे। जबकि ये लोग जो हैं, ये इनको कंसेप्ट क्या है, ये मैं कहता हूँ कंफ्यूज्ड है, इसमें कन्फ्यूज़न ज़्यादा रहती है, इनको पता नहीं। जब इनको बोलो कि हाँ यार आओ हमारे साथ, हम आपके आपकी कोई हेल्प करते हैं, तो फिर बोल देते कि नहीं हमें हम तुम्हारा ठीक चल रहा है। और यदि कोई मतलब जब इनको ज़रूरत पड़ती है तो फिर हम लोन लेने पड़ते हैं। मैं इस कैटेगरी में ही से ही निकला हूँ, मेरे को पता है। तो ये जो poor है इसके कंसेप्ट ही कोई नहीं है, कोई कंसेप्ट नहीं, कोई इनका सोच नहीं है, कोई वो नहीं। मैंने किताब में पढ़ा था कि गरीब आदमी इसलिए गरीब नहीं है कि उसने पैसा कम कमाया है, गरीब आदमी इसलिए गरीब है कि उस आदमी ने अपनी सोच और एक्शन को बदला ही नहीं है। ये लोग इनको मतलब बच्चे, दो बच्चे हैं, तीन बच्चे, पांच बच्चे, छः बच्चे, सात बच्चे, इनके इनके आम देखे जाते हैं। तो इनसे पूछो भाई यार आप गरीबी खरीद रहे हो, इतने बच्चे पैदा किए हैं आपने, आप इनको पढ़ाओगे कैसे? भगवान जाने, परमात्मा करेगा जो करेगा, ये तो हमारी किस्मत में लिखा है। ये लोग एक बोलते हैं कि हमारी किस्मत में ऐसे लिखा है। इस आदमी को पूछो कि तेरी किस्मत में लिखा है, वो कहता बिल्कुल नहीं, मैं अपनी किस्मत आप लिखूंगा। ये फ़र्क है। और अभी आप यदि आप इस तरीके से अपनी सोच को नहीं बदलोगे, इनका जैसे कंसेप्ट क्लियर है, आपको भी जो भी काम करना चाहते हो आप उसमें वाई क्लियर करो। वाई, मैं अपनी जो मेरा कोर्स है उसमें सबसे पहले ये वाई क्लियर करवाता हूँ कि भाई आपने Real Estate Business करना क्यों है, क्या मजबूरी है आपकी, आपने Real Estate Business करना है। जब तक आपका वाई क्लियर नहीं होगा तब तक आप उस काम में पूरी कंसंट्रेशन के साथ नहीं लग पाओगे। जिस आदमी ने साइकिल बनाया, जिस आदमी ने जहाज़ बनाया, जिस आदमी ने रेडियो बनाया, जिस आदमी ने टेलीविज़न बनाया, उनका वाई क्लियर था कि मैंने ये काम क्यों करना है, क्योंकि दुनिया में है नहीं, मैंने ये करके दिखाना है। तो यदि जब आपका वाई क्लियर हो जाता है तब जाके आपकी ग्रोथ होती है। और जब आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, वाई क्लियर करने के बाद कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, तो आप में कॉन्फिडेंस अपने आप आता है। और जितनी भी आपकी सक्सेस है, जितनी भी कामयाबी है, वो आपके कॉन्फिडेंस के ऊपर डिपेंड करती है कि कॉन्फिडेंस क्या है। ये कॉन्फिडेंस की कमी रहती है इनमें, इनमें एक कॉन्फिडेंस के स्पेलिंग भी नहीं इनको आते।
यदि इनको आते हो तो ये डेफिनेटली इनका जो ये क्वाड्रेंट है ये चेंज होकर यहाँ आ जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट यहाँ आ जाएंगे। यदि ये ये इनकी सोच बदल जाएगी तो यहाँ के यहाँ आने में इनको टाइम नहीं लगेगा। हमने जीरो आदमी बिल्कुल जीरो लेवल से उठकर अरबोंपति बनते देखे हैं। हमारे कुलवंत सिंह हैं यहाँ से जो विधायक का इलेक्शन लड़ रहे हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से, वो किसी टाइम 1981 में सिर्फ 200 रुपये पर मंथ की नौकरी करते थे, तूड़ी तूड़ी बेचते थे पशुओं के लिए, तूड़ी बेचते थे। आज उन्होंने जो रिटर्न भरी है अपने उसमें अपनी इन्फॉर्मेशन दी है, नॉमिनेशन भरी है जो, उसमें दो सौ अठत्तीस करोड़ तो कैश भरा है और 15 करोड़ रुपए के एसेट भरे, दो सौ तिरपन करोड़ की उन्होंने अपनी नॉमिनेशन में लिखा है उसमें। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, जो आदमी पैसे वाला है वही लीडर बनता है। अब कुलवंत सिंह के पास दो सौ अठत्तीस करोड़ है, यदि पाँच करोड़ रुपया उसके विधायक के इलेक्शन पर लग भी जाएगा तो भी क्या टेंशन है उसको, कोई टेंशन नहीं है। करोड़ लग जाए, दो करोड़ लग जाए, पाँच करोड़ लग जाए, कोई दिक्कत नहीं है। पैसे वाला आदमी ही हमेशा लीडर बनता है। हमारे तो ये इंडिया में ये कहा जाता है कि जो अंबानी है, अडानी है, ये एक सरकार को चला रही हैं। मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि वो सरकार को चला रही है, लेकिन ये बात चलती है कि वो पैसे वाले हैं, वो ही सरकार को चला रही हैं। तो पैसे वाले आदमी ही लीडर बनते हैं। क्यों? पैसे, जिसके पास पैसा नहीं वो तो समझौते वाली ज़िंदगी जिएगा, जिसके पास पैसा वो अपनी मर्जी की ज़िंदगी जिएगा। कुलवंत सिंह है, चाहे वो पाँच करोड़ रुपये लगा दे, चाहे पचास करोड़ रुपये लगा दे, जिसके पास ढाई सौ करोड़ पड़ा है वो पचास करोड़ रुपये खर्च भी देगा तो भी कोई टेंशन नहीं। पैसे वाला बंदा ही लीडर है और जो जिसके पास पैसा है वही आदमी आर्थिक तौर पर आज़ाद है, वो आर्थिक तौर पर आज़ाद है, वही आज़ाद है असली। जो आदमी फाइनेंशियल तौर पर वीक है वो आदमी कभी भी आज़ाद नहीं हो सकता। सो दोस्तों, ये तीन कैटेगरी आज मैंने लिखी थी, जिनको कंसेप्ट क्लियर है, ये इनको कंसेप्ट ना क्लियर है ना ना इनको धुंधला है, ठीक है, मतलब इनका बीच बिचाले है, और इसको तो इसके पास कंसेप्ट ही नहीं है, इसको पता ही नहीं है कि करना क्या, करना नहीं, क्या नहीं करना। तो ये इसीलिए गरीब रहता है क्योंकि इसके पास ना थॉट्स है ना एक्शन है। तो दोस्तों ये जो कैटेगरी है इधर आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत लोग ऐसे हैं जो इस कैटेगरी में आए हैं, इन कैटेगरियों से इस कैटेगरी में आए हैं, लेकिन वो कब आए हैं? जब उनकी सोच प्रोसेस, जो थॉट प्रोसेस है वो बदला और उनके एक्शन बदले। थॉट प्रोसेस तो मेरा हो गया, मैं सौ करोड़ रुपया कमाना है और शाम को मैं ताश खेलने लग गया या मैं शाम को विस्की पीने लग गया, कोई किसी के साथ टाइम ख़राब करने लग गया, तो मेरा जो थॉट प्रोसेस है वो मेरी प्लानिंग के साथ भी मैच करना चाहिए। ये नहीं कि मैं शाम को शराब पीने लग गया या मैं शाम को ताश खेलने लग गया, वहाँ पर मेरा यदि टाइम ख़राब होगा तो मैं ये मेरे जो <clears throat> अपने प्लानिंग की हुई है ये सारी प्लानिंग कागज़ों में रह जाएगी, ये दीवारों पर लिखा हुआ रह जाएगा।
सो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने इनकी तरह सोचना है, कामयाब आदमी की तरह सोचना है, कामयाब आदमी बनना है। कामयाब आदमी बनोगे तो ही आपके लोग दीवाने होंगे, आपको लोग सलाम करेंगे, आपके पास आएंगे, आपके पास बैठने की कोशिश करेंगे। मजबूर और मगरूर दो ऐसे आदमी हैं जिसके पास कोई बंदा बैठने के लिए तैयार नहीं होता। ये मैंने अपनी किताब Property Karobar se Khushhali में सबसे पहले जो 25 कोर्स दिए हैं उसमें लिखी है मैंने। सो आपने ध्यान रखना है, आपने बहुत सीखने की कोशिश करनी, जितना आप सीखते जाओगे उतना आप आगे बढ़ते जाओगे, जितना सीखोगे उतना आपका माइंड क्लियर होता जाएगा, उतने कंसेप्ट क्लियर होते जाएंगे। जब आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो डेफिनेटली आपकी ग्रोथ होनी होनी है। दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना, इसके ऊपर चर्चा कर लेना। आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में। बहुत जल्द बहुत ही नए टॉपिक के साथ आपके सामने आ रहा हूँ। Rajwant Singh Mohali, thank you very much.